Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
जीवन में अगर आगे बढ़ना है तो हमें गतिशील रहना होगा, परिवर्तन को एम्ब्रेस करना होगा और जहां पर भी कोई चेंज इंट्रोड्यूस करने की ज़रूरत है वो भी करना ज़रूरी होता है। तो भारत आप सब जानते हैं कि अपने अमृत काल में प्रवेश करने जा रहा है और सरकार एक नए भारत का निर्माण करना चाहती है जहां पर न्याय सर्वोपरि रहेगा। और इसी के चलते रिसेंटली Lok Sabha में पारित हो गए हैं तीन इंपॉर्टेंट बिल्स। ये बिल्स हैं भारतीय न्याय सेकंड संहिता 2023, भारतीय नागरिक सुरक्षा सेकंड संहिता 2023 एंड भारतीय साक्ष्य सेकंड बिल 2023। इनको पारित कर दिया गया है और ये respectively Indian penal code, code of criminal procedure और इंडियन Evidence Act जो कि अंग्रेजों के टाइम के बने हुए आर्केइक लॉज हैं, इनको रिप्लेस करेंगे। अब इनको सेकंड क्यों कहा जा रहा है, किस तरह से ये पारित हुए, क्या इनकी सिग्निफिकेंस है, किस तरह के चेंजेस हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ये सारी बातें आज के इस पर्टिकुलर वीडियो सेशन में हम डिस्कस करेंगे आपके साथ। मेरा नाम है Chandan Sharma, study I Q faculty, और आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे मैं हार्दिक अभिनंदन करता हूं। अब दोस्तों आगे मैं बढ़ूं इससे पहले फटाफट ये बता दूं कि आप में से जो लोग यूपीएससी प्रीलिम्स 2024 की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये टॉपिक काफी इंपॉर्टेंट है। और आइडियल तरीका इसको कवर करने का है कि आप जब इंडियन पॉलिटी में जुडिशरी सब्जेक्ट्स या जुडिशरी के चैप्टर्स कवर कर रहे हैं जिसमें high court, supreme court, subordinate courts, judicial activism और बहुत सारी चीजें आती हैं, उनके साथ ही करंट अफेयर्स को इंटीग्रेट करके पढ़ें। और जैसा कि आप हमारे सक्सेस इन प्रीलिम्स प्रोग्राम का ये टाइम टेबल देख पा रहे हैं, तो इसमें देखो पॉलिटी को हम काफी कॉम्प्रिहेंसिवली कवर कर रहे हैं। 28 दिसंबर से लेकर तेरह दिसंबर, तेरह जनवरी तक ये बेसिकली हमारा ये कंपोनेंट चलेगा एंड क्लियरली पूरा का पूरा सिलेबस जो है वो नाइन्थ मार्च तक कंप्लीट हो जाएगा। और यहाँ पर खास बात है कि हम इधर जो सब्जेक्ट्स कवर कर रहे हैं आपके साथ, यहाँ करंट और स्टैटिक को इंटीग्रेट करके तैयारी की जाएगी और सिर्फ रिवीजन नहीं बल्कि एमसीक्यूज भी सॉल्व करवाए जाएंगे। सो डिस्क्रिप्शन कमेंट्स में लिंक है इस कोर्स का और इसमें अगर आप एनरोल करना चाहते हैं तो कर सकते हैं एंड मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए CSLIVE ये कोड आप यूज कर सकते हैं और इसमें मिनिमम प्राइस पे बेसिकली आपकी एनरोलमेंट हो जाएगी। मेरे साथ अगर कनेक्ट करना है तो दीज आर द प्लेटफॉर्म्स, और अगर मुझे पर्सनल मैसेज करना है तो you can do that at this ID at the rate H E double L double O C H A N D A N on Telegram. अब बात करते हैं इन बिल्स की। देखो यार, सेकंड वर्ड क्यों आया है, बहुत से लोगों के ये मन में सवाल आ रहा होगा। इसका बड़ा ही इंटरेस्टिंग लॉजिक है जो माननीय गृह मंत्री Amit Shah जी ने दिया। अब देखो, ये सबसे पहले बिल्स इंट्रोड्यूस हुए थे Lok Sabha में मॉनसून सेशन के दौरान on eleventh August of this year, right. Introduce होने के बाद इस पर चर्चा हो रही थी, कई मेंबर्स ने थोड़ी आपत्ति भी जताई जिसके चलते ये सारे बिल्स रेफर कर दिए गए department related standing committee on home affairs को। इस कमेटी का काम होता है कि ये इन सभी बिल्स को थोड़ा विस्तार में और डिटेल में इसका विश्लेषण करेगी, एनालिसिस करेगी और उसके बाद इस एग्जामिनेशन और आंकलन के चलते कुछ अमेंडमेंट्स सजेस्ट कर सकती है। इस कमेटी ने अपनी रिपोर्ट 10 नवंबर 2023 को सबमिट कर दी थी और इस कमेटी को हेड किया था बृजलाल जी ने, जो माननीय मेंबर पार्लियामेंट है, राइट। इनकी अध्यक्षता में ये बेसिकली कमेटी बनी थी। अब देखो यार, यहाँ पर काफी स्मार्ट अप्रोच सरकार ने यूज की, क्योंकि 11 अगस्त को जब ये बिल इंट्रोड्यूस हुए थे और जब ये बिल्स कमेटी को रेफर कर दिए गए, तब ये मालूम था कि देखो अमेंडमेंट्स तो आएंगी। अब माननीय मंत्री ने, माननीय गृह मंत्री जी ने, Amit Shah जी ने ये मुनासिब समझा कि देखो भारत बहुत ज्यादा डिलेज नहीं अफोर्ड कर सकता इस टाइम पर इंपॉर्टेंट बिल्स को पारित होने में, राइट। इनफैक्ट ये बिल्स भी जो हैं, ये जो हमारे जुडिशियल प्रोसेसेस में जो डिलेज आते हैं अननेसेसरी, उनको टैकल कर रहा है, उनके अगेंस्ट जो है कुछ चेक्स एंड बैलेंस इंट्रोड्यूस कर रहा है। तो how can we how can we basically tolerate कि ये बिल्स को पास करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगे। तो आइडियली क्या होना था कि ये कमेटी ने अपनी रिकमेंडेशंस देनी थी, उसके बेसिस पे अमेंडमेंट्स होनी थी और एक एक अमेंडमेंट के ऊपर वोटिंग होनी थी, जिसमें जो कि बेसिकली टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है। तो इन्होंने कहा कि हम इस बिल को वापस ले रहे हैं, हम रीइंट्रोड्यूस करेंगे और जो रीइंट्रोड्यूस बिल है वो इस कमेटी की रिकमेंडेशन के बेसिस पर होगा। That is why second word आपको हर बिल के अंदर नजर आ रहा है, right. Quite a smart approach. तो यहां पर माननीय मंत्री जी ने काफी सारा समय जो है वो इस अप्रोच से सरकार ने और हमारे पार्लियामेंट ने काफी समय इसमें बचा लिया, ठीक है। तो अब क्या है कि ये जो थ्री बिल्स हैं, पहला है भारतीय न्याय सेकंड संहिता बिल, ठीक है। तो ये बेसिकली IPC को रिप्लेस करेगा। ये जो न्यू बिल आया है इसमें 358 सेक्शंस सेक्शंस हैं। जो 11 अगस्त को जो बिल इंट्रोड्यूस हुआ था उसमें 356 सेक्शन से। इंटरेस्टिंग बात दोस्तों इसमें यह है कि यहां पर मॉब लिंचिंग के लिए डेथ पेनल्टी इंट्रोड्यूस कर दी गई है और सेडिशन लॉ, ठीक है, वो इनफेमस सेडिशन लॉ जिसको यूज करके अंग्रेजों ने हमारे कई सारे फ्रीडम फाइटर्स, चाहे वो बाल गंगाधर तिलक हो चाहे महात्मा गांधी हो, उनको जेल में डाल दिया था और उनके ऊपर कई untold stories of torture commit की गई थी, राइट। तो उस प्रोविजन को हटा दिया गया है। इवन सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा था कि वो आजाद भारत में उस तरह के लॉ की कोई खास जगह होनी नहीं चाहिए, everyone should have freedom of expression, but at the same time it needs to be told कि एक सिमिलर सेक्शन इंट्रोड्यूस किया गया, सेक्शन 152, सेडिशन लॉ हटा दिया गया, लेकिन सेक्शन 152 में देयर इज अ प्रोविजन जहां पर किसी व्यक्ति को पनिश किया जा सकता है अगर उसके मन, वचन, कर्म या एक्शन से भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता प्रभावित होती है एडवर्सली, राइट। तो उस केस में उसको पनिश किया जा सकता है, ठीक है। तो भारतीय न्याय संहिता के बारे में ये कुछ की हाईलाइट्स हैं। इसी की तरह भारतीय नागरिक सुरक्षा सेकंड संहिता, बेसिकली ये जो रिवाइज्ड वर्जन इंट्रोड्यूस हुआ था, इसमें 531 सेक्शंस हैं। जो 11 अगस्त को ये बिल था उसमें 533 सेक्शंस थे। अब जो इस पर्टिकुलर बिल का सबसे मुख्य फीचर है या कहें जो सेंट्रल कोर प्रिंसिपल है, वो है कि ये जो तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख डलने वाला प्रोसेस है, इसको हमने रिड्यूस करना है। तो यहाँ पर टाइम लैप्सेस जो होते हैं जुडिशियल प्रोसीडिंग्स में, इन्वेस्टिगेशंस में, उसे हमने कंट्रोल करना है। फॉर एग्जाम्पल, इन्होंने प्रोवाइड किया है कि जो पुलिस है, आप सभी जानते हैं कि अगर कोई पुलिस अरेस्ट करती है किसी व्यक्ति को तो 24 घंटे के अंदर उन्हें उसे कोर्ट में पेश करना होता है और फर्दर इन्वेस्टिगेशन के लिए कोर्ट से परमिशन लेनी पड़ती है, राइट। अब परमिशन लेने के बाद पुलिस को यह जरूरी है कि सात दिन के अंदर अंदर वो चार्जशीट फाइल करें। तो इस बिल में यह इंश्योर किया गया है कि कोर्ट जब परमिशन दे देता है तो विद इन सेवन डेज, पहली हियरिंग के सात दिन के अंदर अंदर जो चलान है या चार्जशीट है कि क्या चार्जेस हैं, ठीक है, इन्वेस्टिगेशन की, और ये ये चार्जेस इस आरोपी के ऊपर लगे हैं, ये हमारे पास एविडेंस है, तो वो चीज प्रोड्यूस होनी चाहिए, राइट। इसी के साथ साथ जो इन्वेस्टिगेशन है तीन महीने या 90 डेज के अंदर अंदर कंप्लीट हो जानी चाहिए after filing the chargesheet, right. And जो जजमेंट्स हैं, आप सभी को पता है कि जजेस दोनों साइड्स की तर्क वितर्क को सुनकर कभी-कभी अपनी जजमेंट रिजर्व रख लेते हैं, ठीक है। उन्होंने बेसिकली आर्गुमेंट सुन ली दोनों साइड की, लेकिन जजमेंट नहीं थी, राइट। तो ये जजमेंट जो है ये रिजर्व अगर आपने रखी भी है तब भी 30 डेज के अंदर अंदर you have to give the verdict, आप किसी केस को ऐसे पेंडिंग नहीं रख सकते। तो क्लियरली आप देख सकते हैं दैट यहां पर टाइम डिलेज, जो अननेसेसरी टाइम डिलेज होते हैं उनको do away किया गया है। अलॉन्ग विद दिस बहुत सारे इंपॉर्टेंट चेंजेस किए गए हैं जिससे कि हमारा ओवरऑल जो basically the way we deal with crime ये चेंज करने की कोशिश की है। फॉर एग्जांपल मर्सी पिटिशंस के लिए टाइमलाइन इंट्रोड्यूस की गई है, राइट। हमारे भारत में ऐसे केसेस भी हैं जहां पर एक व्यक्ति ने मर्सी पिटिशन फाइल की, उसको मर्सी के ग्राउंड्स, कुछ ग्राउंड्स पर उसको मर्सी मिल भी जानी चाहिए थी, यानी कि उसकी जो सजा है वो कम हो भी जानी चाहिए थी, राइट। लेकिन वो इतनी देर तक विलंब आया उसमें कि कई बार कोर्ट्स ही कह देते हैं कि उसकी रिमेनिंग सजा माफ कर दी जाए, राइट। तो ये जो मर्सी पिटीशन है इसमें भी अब फिक्स टाइमलाइन होगी, राइट, यानी कि बहुत ज्यादा नाजायज डिले नहीं होंगे। विटनेस प्रोटेक्शन प्रोग्राम की एक प्रोविजन रखी गई है। अलॉन्ग विद दिस जो हमारा भारतीय साक्ष्य बिल है इसमें इलेक्ट्रॉनिक मोड का प्रावधान रखा गया है। टेक्नोलॉजी के चेंजेस से आज की डेट में जो एविडेंस है वो इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में भी एग्जिस्ट करता है, इवन स्टेटमेंट जो है वो भी इलेक्ट्रॉनिक मोड के जरिए दी जा सकती है। तो उसका बाकायदा प्रावधान दिया गया है जिससे कि जुडिशियल प्रोसेसेस जो हैं वो थोड़े और स्ट्रीमलाइन हो जाएं। अलॉन्ग विद दिस कोई भी ऐसा क्राइम जिसके लिए सात साल से ज़्यादा की सज़ा है तो वहां पर फॉरेंसिक इन्वेस्टिगेशन को मैंडेटरी कर दिया गया है। It is very crucial and very much mandatory कि फॉरेंसिक इन्वेस्टिगेशन इस तरह के क्राइम के लिए हो, राइट। तो this is the brief overview of all these three important bills. Detail में तो देखो आ, ये तो लॉयर्स का काम काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है, एडवोकेट्स का काम काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है, that they will have to study all these sections, right. And कोशिश देखो यार यही है कि हमारे भारत में जो न्याय व्यवस्था है उसको थोड़ा और स्ट्रीमलाइन किया जाए और इसमें इंश्योर किया जाए कि कोई भी ऐसा व्यक्ति कानून के प्रोसेस के स्लो होने की वजह से वो बहुत ज़्यादा परेशान ना हो, बहुत ज़्यादा उसे समस्या का सामना ना करना पड़े, राइट। और इसमें कई लोगों का ये कहना है कि जिस तरीके से ये बिल पारित हुए हैं, बेसिकली ये Lok Sabha में सिंपल मेजॉरिटी से इनको पास किया गया है, लेकिन खास बात यह है कि इस समय पर 97 एमपीज वो सस्पेंडेड थे। There were 97 member of parliaments in Lok Sabha who were suspended, right. So उनकी एब्सेंस में इस बिल को पारित करना ये अपने आप में कुछ सवाल खड़े कर रहा है सरकार के अगेंस्ट, राइट। लेकिन माननीय गृह मंत्री जी ने ये आर्ग्यूमेंट दी है कि उन्होंने इन बिल्स की इंट्रोडक्शन में 18 स्टेट्स, 7 यूनियन टेरिटरीज, जजेस from Supreme Court and High Court, 22 law universities, 142 member parliaments जो कि कमेटी में भी, इनमें से कई लोग कमेटी में भी मौजूद थे, 270 एमएलएज जहां पर स्टेट्स का जब ओपिनियन लिया गया था तो दो, उनके भी हर स्टेट के रिप्रेजेंटेटिव एमएलएज जो थे उन्होंने अपना ओपिनियन दिया था, तो ऐसे 270 लोग थे, राइट। और कई सारे आम जनता के लोग, उनका ओपिनियन लिया गया। तो ऐसा नहीं है कि अगर 97 एमपीज जिनको किसी रीजन से, राइट, अगर पार्लियामेंट की मर्यादा का कभी उल्लंघन करते हैं तो ऑब्वियसली सस्पेंड उनको कर दिया जाता है। तो अगर 97 एमपीज ये नहीं थे तो उनकी एब्सेंस से ऐसा नहीं कि कुछ गलत हो गया, कुछ बहुत ड्रास्टिक या रेडिकल हो गया। इन कानूनों को लाना जरूरी था as per honourable home minister, and the purpose of these bills is that India police state में ना तब्दील हो, प्रॉपर चेक्स एंड बैलेंस हो सरकार के ऊपर, सरकार की एजेंसीज के ऊपर, and most importantly time delays को अवॉइड किया जाए, जो अननेसेसरी तारीख पे तारीख डलती है, ये सिलसिला इसको हम खत्म करना चाहते हैं, right. So these are the highlights of this particular development. इससे रिलेटेड और भी डिटेल्ड एनालिसिस आपके साथ बहुत जल्द शेयर करेंगे in our Indian Express series, जो हर रोज सुबह सवा दस बजे study iq के यूट्यूब चैनल पर आती है। सो, कल के सेशन में भी आपसे ज़रूर मेरी मुलाकात होगी, जहां पर हम विस्तार से इस पूरे मामले को आपके साथ डिस्कस करते हैं। यूपीएससी से रिलेटेड क्या एमसीक्यू आ सकता है उसके ऊपर भी विस्तार से चर्चा होती है, और जाने माने एडिटर्स का ओपिनियन भी एडिटोरियल एनालिसिस के माध्यम से हम वहां पे करते हैं। सो, आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूं कि आपको ये इन्फॉर्मेटिव लगी, आपको एक बेसिक क्रक्स इस डेवलपमेंट के बारे में पता लगा। एंड uh, एक और रिमाइंडर, जो लोग 2024 के यूपीएससी प्रीलिम्स की तैयारी कर रहे हैं तो सक्सेस इन प्रीलिम्स प्रोग्राम को जरूर कंसिडर करें। डिस्क्रिप्शन और कमेंट्स में आपको लिंक्स मिल जाएंगे, और सर्वश्रेष्ठ डिस्काउंट लेने के लिए आप CSLIVE कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं। That's all from my side friends, wish you all the best, thank you so much.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।